फाइनली दोस्तों, नेटफ्लिक्स का मोस्ट अवेटेड शो एक मई यानी कि कल रिलीज हो चुका है। तो क्या ये शो आपका कीमती टाइम डिजर्व करता है या नहीं? क्या यह शो आपको देखना चाहिए या फिर नहीं? क्या यह शो आपके लिए बना भी है? इन सब सवालों के जवाब आपको हमारी आज की इस वीडियो में देखने को मिलेंगे। वेल दोस्तों, हेलो एवरीवन, मेरा नाम है हिमांशु, स्वागत है आप सबका CineInsighthub पर। चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। संजय लीला भंसाली की मूवी तो हम सब ने देखी है, पर इस बार उन्होंने बनाई है एक वेब सीरीज। तो क्या संजय लीला भंसाली इस सीरीज को अच्छे से डायरेक्ट कर पाए हैं, यह आपको जानने को मिलेगा हमारी आज की इस वीडियो में। शुरुआत करते हैं Heeramandi की कहानी से। तो कहानी सेट है प्री इंडिपेंडेंस ईरा के अंदर, जिसमें दिखाया गया है लाहौर के Heeramandi मार्केट को, जो कि फेमस था वहाँ के कोर्टिसेंस के लिए। एंड सीरीज में दिखाया गया है कैसे जनरेशन आफ्टर जनरेशन ट्वेल्व बनाई जाती है एंड कैसे उस टाइम में नवाब उनको पैसे देते थे और उनका यूज किया करते थे। यह सब आपको इस सीरीज में देखने को मिलेगा। एंड जिस तरह से संजय सर ने इसे प्रस्तुत किया है वह बेहद बढ़िया है। एंड मुझे इस सीरीज में सबसे बढ़िया लगा डिटेलिंग जो की गई है हर एक सेट में, वो बहुत बढ़िया लगती है। हर एक चीज को बड़े अच्छे से एस्थेटिकली प्रस्तुत किया है। आर्ट एंड डिजाइन काफी अच्छे से किया गया है इस सीरीज में। इसके अलावा दोस्तों सिनेमेटोग्राफी काफी अच्छी है। जो म्यूजिक इस सीरीज में हमें देखने को मिलते हैं वो काफी ब्रिलियंट है। एक से एक बेहतर गाने इसमें सुनने को मिलते हैं। अब बात करें दोस्तों कास्टिंग की एक्टिंग की, तो उन्होंने भी काफी अच्छी एक्टिंग की है इस सीरीज में। एंड काफी वाइड रेंज ऑफ एक्टर्स हमें इसमें देखने को मिलते हैं। सभी एक्टर्स ने अपना बेस्ट दिया है, काफी अच्छे से काम किया है। इस सीरीज के टोटल आठ एपिसोड रिलीज किए गए हैं, जिनकी एवरेज लेंथ लगभग एक घंटे की है। मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बताऊं तो दोस्तों मुझे ये शो काफी लंबा लगा। मतलब सीन्स के बीच में जो पॉज लिए गए हैं, मतलब इतनी बड़ी ये सीरीज बनती नहीं है। एपिसोड का वॉच टाइम अगर इतना नहीं बढ़ाया जाता तो काफी बेहतर ये सीरीज हो सकती थी। वुमेन एम्पावरमेंट का जो मैसेज यहाँ फोर्सफुली चिपकाया गया है वो देख के भी मुझे मजा नहीं आया। और सीरीज को हिट बनाने के लिए देशभक्ति का जो एंगल जबरदस्ती इसमें लाया गया है उसकी कोई जरूरत नहीं थी। मतलब एपिसोड बड़ा करने के लिए जो अलग अलग एंगल डाले गए हैं इस सीरीज में, उसकी यहाँ पर इतनी ज्यादा खास कोई जरूरत नहीं थी, बल्कि उसकी वजह से यह सीरीज और भी ज्यादा बोरिंग लगने लग जाती है। दोस्तों मुझे इतना अच्छा खास कुछ यह शो लगा नहीं एंड इसकी जो इतनी हाइप बना रखी थी नेटफ्लिक्स वालों ने, वो मुझे बिल्कुल भी वर्थ it नहीं लगी। क्या आपको इस मूवी की हाइप वर्थ it लगी या फिर नहीं, हमें कमेंट करके जरूर बताना। दोस्तों बात करें इसकी रेटिंग की तो मैं Heeramandi को दूंगा सिक्स आउट ऑफ टेन। ये था दोस्तों मेरा review नेटफ्लिक्स के शो Heeramandi के ऊपर। उम्मीद करता हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो प्लीज यार वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करें। एंड क्या आपने यह सीरीज देखी है? अगर देखी है तो हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको यह शो कैसा लगा। आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं एक नई वीडियो में। Thanks for watching.